नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आकर्ष आईएएस रिसर्च सेंटर दरभंगा पर। चलिए आज हम देंगे स्वतंत्रता संघर्ष से संबंधित जो प्रश्न और उनके उत्तर हैं उनको देखने का प्रयास करेंगे, जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो आप कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को आप अवश्य सब्सक्राइब करें दोस्तों, और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। चलिए शुरू करते हैं आज के इस एपिसोड को। पहला प्रश्न है, महात्मा गांधी कांग्रेस के अध्यक्ष किस अधिवेशन में चुने गए? दोस्तों पहला प्रश्न है कि महात्मा गांधी जो इंडियन नेशनल कांग्रेस के अध्यक्ष किस अधिवेशन में चुने गए? तो बेलगांव अधिवेशन 1924 ईस्वी में जो है 1924 में जो है कांग्रेस का जो बेलगांव अधिवेशन हुआ था कर्नाटक में, वहाँ महात्मा गांधी जो है क्या चुने गए थे? तो वो कांग्रेस के अध्यक्ष चुने गए थे। महात्मा गांधी जो है वो 12 जनवरी 1915 में आया और 1916 में जो है लखनऊ अधिवेशन में भाग लिए थे, है ना, कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन में। और उन्होंने 17 में जो है चंपारण सत्याग्रह बिहार से शुरू किया था, चंपारण से। दूसरा प्रश्न है दोस्तों, गदर क्रांति, गदर पार्टी की स्थापना कब और कहाँ हुई? तो 1 नवंबर 1913 ईस्वी को सैन फ्रांसिस्को अमेरिका में, सैनफ्रांसिस्को जो है अमेरिका में है। 1 नवंबर 1913 ईस्वी को गदर पार्टी की स्थापना हुई थी, कहाँ? अमेरिका के सैन सैनफ्रांसिस्को में। गदर पार्टी किसके नेतृत्व में बनी? तो लाला हरदयाल के नेतृत्व में गदर पार्टी का गठन किया गया था। आप देख रहे हैं आकर्ष आईएएस रिसर्च सेंटर। गदर पार्टी के पहले अध्यक्ष कौन बने? तो सोहन सिंह भक्खाना। याद रखिएगा दोस्तों, सोहन सिंह भक्खाना जो है गदर पार्टी के पहले अध्यक्ष बने थे। महात्मा गांधी को कैसर-ए-हिंद की उपाधि से कब नवाजा गया? तो सन 1915 में जो है महात्मा गांधी को कैसर-ए-हिंद की उपाधि से नवाजा गया था। क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में कि महात्मा गांधी को कैसर-ए-हिंद की उपाधि से कब नवाजा गया? तो 1915 में जो है इन्हें नवाजा गया। किस अधिवेशन में कांग्रेस ने के नरम दल और गरम दल में एकता हो गई? तो लखनऊ अधिवेशन 1916 में। 1907 में जो है हम सभी जानते हैं कि 1907 में लखनऊ, 1907 में जो है सूरत अधिवेशन में जो है कांग्रेस का बंटवारा हुआ था, नरम दल और गरम दल में बट गया था। लेकिन वही 1916 में जो है कांग्रेस जो है फिर से एक हो गई, नरम दल और गरम दल एक हो मिल गया। और ये कब मिला? तो लखनऊ अधिवेशन 1916 ईस्वी में। मुस्लिम लीग और कांग्रेस ने मिलकर किस अधिवेशन में एक संयुक्त समिति की स्थापना की थी? तो लखनऊ लखनऊ अधिवेशन में। मैंने आपको बता दिया कि मुस्लिम लीग और कांग्रेस ने मिलकर किस अधिवेशन में एक संयुक्त समिति की स्थापना की थी? तो लखनऊ अधिवेशन में। स्वशासन के लिए बाल गंगाधर तिलक ने किस संस्था की स्थापना की? तो होम रूल लीग की। याद रखिएगा, होम रूल स्वशासन के लिए बाल गंगाधर तिलक ने जो है किस संस्था की स्थापना की थी? तो होम रूल लीग की मार्च 1916 ईस्वी में पूना में। और मद्रास में होम रूल लीग की स्थापना जो है 1917 में जो है किसके द्वारा की गई थी? तो वो ऐनी बेसेंट के द्वारा की गई थी। एनी बेसेंट सॉरी 1916 में ही की गई थी। सॉरी फ्रेंड्स, हमने 1917 कह दिया। 1916 में ही उन्होंने ऐनी बेसेंट जो है होमरूल लीग की स्थापना जो है मद्रास सितंबर 1916 ईस्वी में किया था। आप देख रहे हैं आकर्ष आईएएस रिसर्च सेंटर। ये वीडियो आपको कैसा लग रहा है ज़रूर कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। ऐसे ही वीडियो प्राप्त करने के लिए मोटिवेशन बना रहता है दोस्तों, इंस्पायर्ड हो जाते हैं वीडियो बनाने के लिए अगर आप कमेंट करते हैं, लाइक करते हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं। शेयर कीजिए दोस्तों कि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को इससे फ़ायदा मिल सके। ऐनी बेसेंट के नेतृत्व में स्थापित होम रूल लीग के प्रथम सचिव कौन थे? तो जॉर्ज अरुंडले। याद रखिएगा, ऐनी बेसेंट जो है होम रूल लीग की स्थापना जो किए थे तो उसके प्रथम सचिव बने थे जॉर्ज अरुंडले। भर्ती करने वाला सर्जेंट किससे किसे कहा जाने लगा, है ना? भर्ती करने वाला सर्जेंट जो है आ, कहा जाने लगा महात्मा गांधी को कहा जाने लगा था। याद रखिएगा, भर्ती करने वाला सर्जेंट किसे कहा जाने लगा? तो महात्मा गांधी को। क्यों कहा जाने लगा? क्योंकि प्रथम विश्व युद्ध के दौरान गांधी जी ने लोगों को सेना में भर्ती होने के लिए प्रोत्साहित किया था। मतलब सेना को कहा था कि नहीं, प्रथम विश्व युद्ध में जो के दौरान जो है गांधी जी ने लोगों को कहा था कि सेना में भर्ती हुई है, प्रोत्साहित किया था, इसीलिए महात्मा गांधी को जो है भर्ती करने वाला सर्जेंट कहा जाने लगा। साबरमती आश्रम की स्थापना किसने की थी? तो महात्मा गांधी ने। और ये जो है अहमदाबाद, गुजरात के अहमदाबाद में है। हम जानते हैं कि कुछ पिछले वर्ष जो है आप देखे होइएगा कि पिछले कुछ वर्ष पहले जो है वो डोनाल्ड ट्रंप आए थे, जो अमेरिका के राष्ट्रपति थे, साबरमती आश्रम आए थे। तो महात्मा गांधी ने साबरमती आश्रम की स्थापना कब और कहाँ की? तो 1916 ईस्वी में महात्मा गांधी ने गुजरात के अहमदाबाद में जो है साबरमती आश्रम की स्थापना साबरमती नदी के किनारे की थी। चंपारण आने के लिए महात्मा गांधी को किसने प्रेरित किया था? तो बिहार के किसान नेता थे राजकुमार शुक्ल, जिनकी, जिनका जन्म जो मुरली भरहवा गांव में हुआ था। राजकुमार शुक्ल जो थे वो बिहार के किसान नेता थे। उन्होंने ही महात्मा गांधी को बिहार आने के लिए क्या किया था, चंपारण आने के लिए प्रेरित किया था, बुलाया था। सत्याग्रह का सर्वप्रथम प्रयोग गांधी जी ने कहाँ किया था? तो दक्षिण अफ्रीका में। और उसके बाद सत्याग्रह का पहला प्रयोग बिहार से उन्हें चंपारण में किया था, भारत में 1917 में चंपारण सत्याग्रह के के जरिए। भारत में सत्याग्रह का सबसे पहले प्रयोग गांधी जी ने कहाँ किया था? चंपारण बिहार में। चंपारण का आंदोलन कब हुआ था? सन 1917 में। चंपारण विद्रोह के कारण अंग्रेजों को कौन सी प्रथा समाप्त करनी पड़ी? तो तिनकठिया पद्धति। महात्मा गांधी के द्वारा जो पहला सत्याग्रह चलाया गया था, आंदोलन चलाया गया था और वो सफल रहा था और तीन कठिया पद्धति था, मतलब एक बीघा में तीन कट्ठा जो है खेती, नील की खेती करना पड़ता था किसानों को। इस प्रकार से मतलब कि अंग्रेज जो है तीन कट्ठा जो है नील की खेती करता और नील अंग्रेज जबरदस्ती जो है किसानों से तीन कट्ठा के खेत में खेती करवाता था नील नील का, जिसकी वजह से उर्वरा शक्ति समाप्त हो जाती थी। इस पद्धति को समाप्त करने में बहुत बहुत महत्वपूर्ण योगदान है महात्मा गांधी का। महात्मा गांधी ने पहली बार भूख हड़ताल किसके समर्थन में किया था? तो 1918 ईस्वी में अहमदाबाद मिल मजदूरों के हड़ताल के समर्थन में महात्मा गांधी ने जो है क्या किया था, सबसे पहले भूख हड़ताल किया था अहमदाबाद मिल मजदूरों के लिए उन्नीस सौ अठारह ईस्वी में। उन्नीस सौ अठारह ईस्वी में महात्मा गांधी ने गुजरात के खेड़ा जिले में कौन सा आंदोलन चलाया था? कर नहीं आंदोलन। याद रखिएगा दोस्तों, उन्नीस सौ अठारह में जो महात्मा गांधी ने गुजरात के खेड़ा जिले में कौन सा आंदोलन चलाया था? कर नहीं आंदोलन। रॉलेट एक्ट कब लागू हुआ? उन्नीस मार्च उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को रॉलेट एक्ट जो लागू हुआ था उन्नीस मार्च उन्नीस सौ उन्नीस को। रॉलेट एक्ट क्या था? ऐसा कानून जिसके तहत किसी भी संदेहास्पद व्यक्ति को बिना मुकदमा चलाए गिरफ्तार किया जा सकता था। इसके खिलाफ न तो कोई अपील, न कोई दलील और न कोई वकील किया जा सकता था। न कोई अपील, न कोई दलील और न कोई वकील, इस प्रकार का कानून था रॉलेट एक्ट। गांधी जी ने रॉलेट एक्ट के विरोध में देशव्यापी हड़ताल कब शुरू किया? 6 अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को। गांधी जी ने रॉलेट एक्ट के विरोध में जो देशव्यापी हड़ताल कब शुरू किया? 6 अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को। और आप देख रहे हैं आकर्ष आईएएस रिसर्च सेंटर। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? 13 अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को। जलियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ हुआ था? तो अमृतसर में, पंजाब के अमृतसर शहर में जो है, जिसको गोल्डन टेम्पल के नाम से जाना जाता है, गोल्डन टेम्पल फेमस है अमृतसर में। और अमृतसर में ही जो है, अमृतसर में जो है जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ। जलियांवाला बाग हत्याकांड का नेतृत्व किसने किया था? जनरल डायर ने ही आदेश दिया था। आप देख रहे हैं आकर्ष आईएएस रिसर्च सेंटर। जलियांवाला बाग हत्याकांड के पीछे क्या वजह थी? वजह क्या थी? सत, क्योंकि आ, मैं आपको बता दूं कि डॉक्टर सतपाल और सैफुद्दीन किचली की गिरफ्तारी के विरोध में हो रही जनसभा पर जनरल डायर ने अंधाधुंध गोली चलवाई, इसलिए जो है जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को। जलियांवाला बाग हत्याकांड में कितने लोग की मौत हुई? सरकारी रिपोर्ट के अनुसार तीन सौ उनासी और कांग्रेस समिति के अनुसार जो है एक हज़ार लोग मारे गए थे। देखिए, नृशंस हत्या हुई थी लोगों को, जो लोग बेकसूर थे वो भी बहुत मारे गए थे। सरकारी रिपोर्ट कहती थी, जो अंग्रेज का रिपोर्ट था उसके अनुसार तीन सौ उनासी, लेकिन कांग्रेस समिति के अनुसार उसमें लगभग एक हज़ार लोग मारे गए थे। आप देख रहे हैं आकर्ष आईएएस रिसर्च सेंटर। मेरे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें दोस्तों। जलियांवाला बाग हत्याकांड में किस भारतीय ने जनरल डायर का सहयोग किया था? तो हंसराज ने। हंसराज, हंसराज एक ऐसा व्यक्ति था जो जलियांवाला बाग हत्याकांड में जो है जनरल डायर को क्या किया था? सपोर्ट किया था, जिसके वजह से ये इतनी बड़ी जो है नरसंहार जो है अमृतसर के, पंजाब के अमृतसर में हुआ था। जलियांवाला बाग एक गार्डन था। किसने जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में वायसराय की कार्यकारिणी परिषद की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया था? शंकरन नायर। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों, कई बार एग्जाम में पूछा गया, डिफरेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ये प्रश्न पूछे गए हैं कि किसने जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में वायसराय की कार्यकारिणी, कार्यकारिणी परिषद की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया? तो शंकरन नायर। किसकी अध्यक्षता में ब्रिटिश सरकार ने जलियांवाला बाग हत्याकांड की आठ सदस्यीय जांच कमेटी समिति गठित की थी? तो लॉर्ड हंटर। लॉर्ड हंटर की अध्यक्षता में जो है हत्याकांड, जलियांवाला बाग हत्याकांड की आठ सदस्यीय जांच समिति गठित की गई थी। किसकी अध्यक्षता में? तो ब्रिटिश सरकार के लॉर्ड हंटर जो थे इसकी अध्यक्षता में।
जिस जांच समिति का गठन ब्रिटिश सरकार ने किया उसके सदस्यों में कितने भारतीय थे? तो तीन। याद रखिएगा दोस्तों, जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए जो आठ सदस्यीय समिति गठित की गई थी, जिसकी अध्यक्षता लॉर्ड हंटर ने किया था, उसमें भारत भारतीय जो थे वो तीन सदस्य थे और पांच जो थे वो अंग्रेज सदस्य थे। कांग्रेस ने किसके नेतृत्व में जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए आयोग गठित की थी? तो मदन मोहन मालवीय जो है इसका नेतृत्व कर रहे थे। इस आयोग के अन्य सदस्यों में मोतीलाल नेहरू और गांधी जी भी थे। याद रखिएगा, कांग्रेस ने भी जो जलियांवाला बाग हत्याकांड की जाँच के लिए जांच के लिए एक आयोग गठित की गई थी, अंग्रेज के द्वारा तो की गई थी, आठ सदस्यीय समिति गठित की गई जिसमें से भारतीय तीन थे और पांच जो थे वो अंग्रेज थे और जिसका अध्यक्षता किया था हंटर ने। लेकिन कांग्रेस के द्वारा जो है जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए आयोग गठित की गई थी, जिसकी अध्यक्षता कर रहे थे मदन मोहन मालवीय और इस आयोग के अन्य सदस्य में मोतीलाल नेहरू और गांधी जी भी थे। जलियांवाला बाग किस व्यक्ति की संपत्ति थी? जल्ली नामक व्यक्ति। ये जलियांवाला बाग जो था, जलियांवाला गार्डन जो था, जहाँ पर ये घटनाएं घटी, नरसंहार घटा जो जनरल डायर के द्वारा अंधाधुंध फायरिंग के द्वारा लगभग एक हज़ार लोग जो है वो कांग्रेस समिति के, कांग्रेस ने ये बताया कि एक हज़ार कांग्रेस के अनुसार एक हज़ार लोग मरे, लेकिन अंग्रेज़ के अनुसार जो है तीन सौ उनासी लोग मरे। ये जल्ली नाम के व्यक्ति का ये गार्डन था। खिलाफत आंदोलन किसके खिलाफ शुरू किया गया था? मित्र राष्ट्रों के खिलाफ, इसके विशेषकर ब्रिटेन के खिलाफ। खिलाफत आंदोलन किसके समर्थन में किया गया था? टर्की के खलीफा के समर्थन में भारतीय मुसलमान ने आंदोलन शुरू किया था। पूरे देश में खिलाफत दिवस कब मनाया गया? तो 19 अक्टूबर 1919 ईस्वी को। याद रखिएगा, पूरे देश में खिलाफत दिवस कब मनाया गया? 19 अक्टूबर 1919 ईस्वी को। हिंदू और मुसलमानों की संयुक्त कॉन्फ्रेंस की अध्यक्षता महात्मा गांधी ने कब की थी? 23 नवंबर 1919 ईस्वी को। आप देख रहे हैं आकर्ष आईएएस रिसर्च सेंटर। Thirty nine thirty nine questions है कि असहयोग आंदोलन कब शुरू हुआ? तो एक अगस्त उन्नीस सौ बीस को। याद रखिएगा दोस्तों, एक अगस्त 1920 को असहयोग आंदोलन हुआ। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट जो है एक अगस्त 1920 ईस्वी को हुआ था। रॉलेट एक्ट, जलियांवाला बाग और खिलाफत आंदोलन के उत्तर में गांधी जी ने कौन सा आंदोलन शुरू किया? तो असहयोग आंदोलन। याद रखिएगा दोस्तों, रॉलेट एक्ट, जलियांवाला बाग हत्याकांड और खिलाफत आंदोलन के उत्तर में गांधी जी ने असहयोग आंदोलन, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट जो है शुरू किया गया। आप देख रहे हैं ये सारा ये वीडियो आपने कहाँ देखा? तो आकर्ष आईएएस रिसर्च सेंटर पर देखा। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट जरूर करें दोस्तों, और लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको मिलते रहें। ये मेरा मोबाइल नंबर है दोस्तों nine one one zero nine eight three nine zero three. अगर आप ऑनलाइन किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमसे डेफिनेटली कांटेक्ट करें। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। फिर मिलते हैं अगले एपिसोड में। Bye bye, take care, hope to see again, have a nice time.